ईरान के जो राजदूत हैं वो तक पेजर बम से घायल हो गए हैं। सीरियल पेजर धमाके में तीस लोगों के मारे जाने की खबर है। lebanon सरकार ने लोगों से कहा है, एडवाइजरी जारी की है, तत्काल पेजर को फेंक दें। इन धमाकों में बारह सौ से ज्यादा लोग घायल हो गए। ये अलग अलग जगहों की तस्वीरें आई हैं। कैसे अचानक से जो पेजर होता है, पुरानी mobile kind of messaging technology है पेजर, और जैसे ही इसका इस्तेमाल किया जाता है, मानो दूर से इसे एक्टिवेट किया गया हो, ये धमाके के साथ फट जाता है। Hezbollah के कई लड़ाके इस पेजर धमाके में घायल हो गए हैं। तो lebanon में पेजर बम का खौफ फैला हुआ है। माना यह जा रहा है कि ये अटैक, आ, लोगों का ऐसा कहना है, जानकारों का ऐसा कहना है कि क्या कहीं ये जो अटैक है क्या ये इजराइल के द्वारा किए जा रहे हैं, और इस तरह से अगर वाकई ये होता है कि किसी एक्सप्लोजिव को पेजर के जरिए जिसमें विस्फोट किया जा सकता है, तो ये बेहद बेहद घातक अपने आप में होगा। अलग अलग जगहों की तस्वीरें भी सामने आई हैं। जैसे इस मार्केट में आप एक धमाका होते देख रहे हैं, एक शॉप में धमाका होने की तस्वीरें सामने आई हैं। खबर यह है कि ईरान के जो राजदूत हैं वो भी पेजर बम से घायल हो गए हैं। और इसी के साथ इस बुलेटिन में इतना ही। खबरें जारी रहेंगी।